ये देखिए दोस्तों, सलवार बन के रेडी हो गई है। ये फाइनल लुक है।
ये इसकी साइड है और ये आ गई बैक इसकी।
हेलो दोस्तों, स्वागत है AV Stylist MASTER में। आज हम 3 मीटर में patiyala salwar काटेंगे और इसकी लेंथ है 37 और जो हिप साइज है वो 32 है और मोरी है वो 12 इंच रखी जाएगी, 12। और अब इसमें हम सबसे पहले इस कपड़े में से बेल्ट निकालेंगे और बेल्ट के लिए अब हम इस कपड़े को ऐसे इस तरह से कॉर्नर से कॉर्नर बिछाएंगे इस तरह से। ये 3 मीटर कपड़े में निकाल रहे हैं हम। अब इसमें से सबसे पहले हम इसको एक बेल्ट के लिए निकालेंगे। बेल्ट हम निकालेंगे 9 इंच की। इस तरह से हम 9 इंच पे निशान लगा लेंगे। ये 9 इंच की बेल्ट काट लेंगे हम ये। अब ये 9 इंच की बेल्ट है। अब इसमें से ये क्या है, ये आधा इंच तो नीचे दबाव चला जाएगा। 9 इंच की हमने क्यों काटी है ये चीज़ बता रहे हैं। आधा इंच का नीचे दबाव चला गया और ये 6 इंच तैयार आएगी। अब यहाँ से ये इतना फोल्ड करके और ये बेल्ट इस तरह से फोल्ड हो जाएगी, इस तरह से फोल्ड में आ जाएगी। ये आधा इंच यहाँ चला गया और 2.5 इंच यहाँ चला गया, तो 9 इंच की बेल्ट है ये। अब ये 6 इंच ऐसे तैयार आ जाएगी ये इस तरह से। अब क्या है इसमें, जो ये हिप है, हिप 32 इंची, इसमें हम प्लस करेंगे 10 इंची और अब ये हो रहा है जाके 42 इंची। अब ये 42 इंच की बेल्ट काटेंगे हम। अब 42 इंच के लिए ये हमारे पास ये सिर्फ आएगा हमारे पास 20 इंच, 20 दूनी 40। अब 2 इंच का हम यहाँ पे आगे और जोड़ लगा देंगे। और ये तिरछा है, इसको हम सीधा कर लेते हैं इस कपड़े को। ये बेल्ट है, बेल्ट हमने इसलिए काटी है 9 इंच की। अब इसमें हम 2 पैनल निकालेंगे 14-14 इंच के। ये होगी हमारी साइड की कली इस तरह से।
ये इस तरह से ये 14 इंच यहाँ हो गया ये, और यहाँ से ये इसको हम डबल में ही काट लेते हैं इस तरह से, इस तरह से। और अब ये हम 14 इंच पे निशान लगाएंगे। साइज पतला है तो हम इसमें 13 इंच भी कर सकते हैं, 13.5 भी कर सकते हैं, और इसको हम 14 इंच तक आप काट सकते हैं। ये हम 13.5 काट रहे हैं। ये यहाँ से ये निशान लगा के, ये साइड की कली है, इसको हम इस तरह से ये काट दिया हमने। अब इसी तरह से एक पैनल और काटेंगे हम इस पे ही रख के। ये हम दोनों पैनल काट लेंगे इसी तरह से। ये इस तरह से। अब हम इसमें सीधा करके इसको हम सीधा बिछा लेंगे इस तरह से, एक के ऊपर एक पल्ला रख लेंगे दोनों। साइड की कली है और ये यहाँ से थोड़ा सा टेढ़ा एड़ा हो रहा है, तार टेढ़े हो रहे हैं, तो इसको सीधा कर लें। ये आधे इंच का दबाव हो गया यहाँ पर। अब यहाँ पर हमने जो बेल्ट हमने 6 इंच की अभी निकाली थी वो 6 इंच यहाँ रखेंगे नीचे वाले निशान पे, और ये 37 इंच पे निशान लगा देंगे और आधा इंच का ये दबाव। अब यहाँ से इसको हम सीधा कर लेंगे इस तरह से। अब ये हो गई साइड की कली इस तरह से, ये हमारी हो गई साइड की कली। ये इस तरह से आएगी साइड की कली। अब बेल्ट कट गई, साइड की कली कट गई। अब रह गया जो मेन कली काटेंगे कपड़े की, ये अब इस तरह से साइड की कली निकाल लें, बेल्ट निकाल लें पहले, फिर बचेगा ये कल पल्ला, तो ये प्लेट वाला हिस्सा हम निकालेंगे। अब यहाँ से हमने फोल्ड हिस्सा उस साइड रखा हुआ है, खुला हिस्सा अपने साइड है, ये डबल फोल्ड में कपड़ा है। अब यहाँ से हम इसको 6 इंच ऊपर निकाल के यहाँ 6 इंच पर निशान लगाएंगे, ये 6 इंच रखेंगे इस जगह। अब यहाँ से एक हम निशान लगाएंगे 37 इंच पे और आधा इंच का दबाव, ये इस तरह से। अब ये निशान यहाँ लग गया है। इसी तरह से दूसरा निशान जो लगेगा इस कपड़े में वो इस साइड से लगेगा, इस साइड से। अब इसमें फिर हम आधा इंची ऊपर निकाल के ये 6 इंची यहाँ से और 37 इंची ये हो गया, ये आधा इंच का दबाव। ये अब ये यहाँ से ये इसको हम यहाँ इस तरह से बिछाएंगे। टेबल थोड़ी छोटी पड़ रही है। ये अब इस तरह से हम इंची टेप रखा है, इस तरह से अब निशान लगा लेंगे। यहाँ से ये था निशान, ये दबाव वाला, इस तरह से निशान लगा के और इस तरह से इसको हम कट कर लेंगे, क्योंकि ये कपड़ा सीधा से बिछ नहीं पा रहा है इसलिए। बाकी के मैं अभी छोटे में बताता हूँ आपको। इसको तो मैं कट कर लेता हूँ। और ये खुला एरिया है तो ये भी बंद एरिया को हम काट के खुला कर देंगे इस तरह से। खुला एरिया हमारा इस साइड है और बंद वाला एरिया ये है। अब इसको भी हम कट मार के इसको भी हम, अब ये हो गए हमारे 4 पैनल इस तरह से, ये हो गए 4 पैनल। अब जो इस चारों पैनलों को हम एक साथ बिछाएंगे। अब इसकी कटिंग क्या है, जैसे हमारा ये चौकोर कपड़ा है ये पूरा, ये हम छोटे से हिस्से में बता रहे हैं आपको। अब इसको हमने क्या किया, ये डबल फोल्ड कर लिया इस तरह से, इस तरह से डबल फोल्ड हो गया है यहाँ पे। अब डबल फोल्ड के बाद में हमने यहाँ से 6 इंच कपड़ा ऊपर निकाला, 6 इंच इंची टेप निकाला ऊपर कि बेल्ट का होता है, और हमारा जो भी हमारी लेंथ होती है तो हमने वो लेंथ का निशान लगा लिया। जैसे कपड़ा हमारा छोटा है तो हम 13 इंच पे लगा देते हैं।
जैसे हमने 6 इंच यहाँ निकाल के और 13 इंच पे निशान लगा दिया। अब इसी तरह से हम पलट के दूसरी साइड भी यही निशान देंगे। 6 इंच हम यहाँ निकाल देंगे आधा इंच का मार्जिन के साथ, और ये हमने लगा दिया 13 इंच पे निशान ये। अब इसको हम इस तरह से तिरछा काटेंगे, ये इस तरह से ये हमारा निशान लगा ये पूरे कपड़े में। और ये जैसे खुलने वाला एरिया इस साइड है, बंद वाला एरिया ये है। अब इसको हमने ये इस तरह से कटिंग कर दिया। ये नीचे की कली है। कपड़ा आपका 3 मीटर हमने लिया हुआ है, ये आप 4 भी ले सकते हैं, 4.5 भी ले सकते हैं, यही कटिंग होएगी। और इस साइड से भी इसको हमने खुला कर दिया। अब ये हमारे होगा 4 पैनल ये इस तरह से। अब इन पैनलों को बिछाएंगे हम यहाँ पे इस तरह से। ये हमने बिछाए यहाँ से इस तरह से, ये आ जाएंगे 4 पैनल ये। अब हम इसी को अब बड़े में हम बिछाते हैं इसको, जो हमने बड़े कटिंग करे हैं इस तरह से ये हमने चारों पैनल बिछा लेंगे बराबर करके। जो ये वाला हिस्सा है, बड़ा वाला हिस्सा, चौड़ा जिस साइड है उस साइड से हम बराबर रखेंगे, और इस साइड से थोड़ा सा हम ये जैसे निकल रहा है ना, बड़ा छोटा कान है कपड़े में, तो कान की वजह से निकल रहा है, तो ये कट के निकल जाएगा। अब इधर वाला हिस्सा ही हमने मिला लिया है, बराबर कर लिया है। अब इधर का जो हिस्सा है इसको हम बराबर करेंगे यहाँ से ये सीधा। अब यहाँ पर क्या करेंगे, हम 6 इंच ऊपर निशान लगाएंगे, निकालेंगे 6 इंच जैसे बेल्ट के लिए, बेल्ट इस साइड आएगी। अब निकालने के बाद में ये इस तरह से ये जो आसन है वो आसन हमने इस पे 14 पे लगाएंगे, 14-15 पे ऐसे आ जाता है। और अगर हम यहाँ से नापते हैं तो जो ज़्यादा बड़ा साइज है उसको हम 9 रखते हैं, और जो पतला साइज है हम उसमें 8, 8.5 ऐसे करके रखते हैं। तो ये हम 8.5 पे निशान लगा रहे हैं ये। अब 8.5 पे लगाने के बाद अब इसको हम इस तरह से मिला देंगे आगे, इस तरह से हमने मिला देंगे। और अब इसको हम बराबर से कट कर लेंगे। इस तरह से ये पूरा पीस हो गया है, कट गया है। ये साइड का पैनल हो गया, ये प्लेट वाला पैनल हो गया है, इसमें हम प्लेट डालेंगे, और ये बेल्ट के लिए हो गया इस टाइप से। ये इस तरह से ये आएगा पूरा पीस। कटिंग हो गई है। अब चलते हैं सिलाई पर।